सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु माता जी की असीम कृपा से दासी आप जी के चरणों में ये विचार रखने जा रही है। आप जी ये विचार प्रवान करना, ये विचार हैं हमारे विश्वास पर। कहते हैं sampuran hardev vani में भी सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने कहा है, ऐ मन रख विश्वास प्रभु पर, नित आनंद उठाएगा, पक्का है विश्वास तेरा तो दुख भी सुख बन जाएगा। ऐसे ही दासी आप जी के चरणों में एक कहानी रखने जा रही है। आप जी ये कहानी जो है ये प्रवान करना, और इस कहानी में बताया गया है कि किस तरह जब इंसान का विश्वास पक्का हो जाता है तो उसके सारे काम में उसको सफलता मिलती चली जाती है, उसके सभी काम पूर्ण हो जाते हैं। अगर विश्वास नहीं है तो कुछ भी नहीं है। विश्वास ही सच्चा धन है, विश्वास से ही सारे काम पूर्ण होते हैं। story आप जी के चरणों में दासी रखने जा रही है, ये विश्वास पर ही है, आप जी प्रवान करें। किसी गांव में राम नाम का एक नवयुवक रहता था। वह बहुत मेहनती था, पर हमेशा अपने मन में एक ही शंका लिए रहता था कि वह वह अपने काम में सफल होगा या नहीं। कभी-कभी तो वो इसी चिंता के कारण दूसरों पर क्रोधित भी हो जाता था। एक दिन उसके गांव में एक प्रसिद्ध महात्मा जी का आगमन हुआ। समाचार मिलते ही राम महात्मा जी से मिलने पहुंचा और बोला, महात्मा जी, मैं बहुत मेहनत करता हूँ, सफलता पाने के लिए हर एक प्रयत्न करता हूँ, पर फिर भी मुझे सफलता नहीं मिलती। कृपया आप ही कुछ उपाय बताएं। महात्मा जी ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, तुम्हारी समस्या का समाधान इस चमत्कारी ताबीज में है। मैंने इसके अंदर कुछ मंत्र लिखकर डाले हैं जो तुम्हारी हर बाधा दूर कर देंगे, लेकिन इसे सिद्ध करने के लिए तुम्हें एक रात शमशान में अकेले गुजारनी होगी। शमशान का नाम सुनते ही राम डर गया। कहने लगा, मैं रात भर अकेले शमशान में कैसे रहूंगा? तो साधु ने कहा, संत महात्मा ने कहा, घबराओ मत, यह कोई मामूली ताबीज नहीं है, यह हर संकट से तुम्हें बचाएगा। राम ने पूरी रात शमशान में बिताई और सुबह होते ही महात्मा जी के पास पहुंचा और कहा, हे महात्मा, आप महान हैं, सचमुच यह ताबीज तो बहुत ही चमत्कारी है, वरना मेरे जैसा डरपोक व्यक्ति रात बिताना तो दूर शमशान के करीब भी नहीं जा सकता था। निश्चय ही अब मैं सफलता प्राप्त कर सकता हूँ।
इस घटना के बाद राम बिल्कुल बदल गया। अब वह जो भी करता उसे विश्वास होता कि ताबीज की शक्ति के कारण वह उसमें सफल होगा और धीरे धीरे यही हुआ। वह गांव के सबसे सफल लोगों में गिना जाने लगा। इस घटना के करीब एक साल बाद फिर वही महात्मा गांव में आए। राम तुरंत उनके दर्शन करने गया और उनके दिए गए चम, चमत्कारी ताबीज का गुणगान करने लगा। तब महात्मा जी बोले, बेटे जरा अपनी ताबीज निकाल कर देना। उन्होंने ताबीज हाथ में लिया और उसे खोला। उसे खोलते ही राम के होश उड़ गए। जब उसने देखा कि ताबीज के अंदर कोई मंत्र वंतर नहीं लिखा हुआ था, वह तो धातु का एक टुकड़ा मात्र था। राम बोला, ये क्या महात्मा जी, ये तो एक मामूली सा टुकड़ा है, फिर इसने मुझे सफलता कैसे दिलवाई? महात्मा जी ने उसे समझाते हुए कहा, सही कहा तुमने, तुम्हें सफलता इस ताबीज ने नहीं बल्कि तुम्हारे विश्वास की शक्ति ने दिलाई है। हम इंसानों को भगवान ने एक विशेष शक्ति देकर यहाँ भेजा है, वो है विश्वास की शक्ति। तुम अपने कार्य क्षेत्र में इसलिए सफल नहीं हो पा रहे थे क्योंकि तुम्हें खुद पर यकीन नहीं था, खुद पर विश्वास नहीं था। लेकिन जब इस ताबीज की वजह से तुम्हारे अंदर वो विश्वास पैदा हो गया तो तुम सफल होते चले गए। इसलिए जाओ, किसी ताबीज पर यकीन करने की बजाय अपने कर्म पर, अपनी सोच पर, अपने लिए फैसले पर विश्वास करना सीखो। इस बात को समझो कि जो भी हो रहा है वो अच्छे के लिए हो रहा है और इस तरह अगर सोचोगे तो तुम सफलता के शिखर पर पहुंच जाओगे। इसी तरह दासी एक और story आप जी के साथ शेयर कर रही है, यह भी विश्वास पर ही है। एक आठ साल का बच्चा एक रुपए का सिक्का मुट्ठी में लेकर एक दुकान पर जाकर कहता है, क्या आपके दुकान में क्या आपकी दुकान में ईश्वर मिलेंगे? दुकानदार ने यह बात सुनकर सिक्का नीचे फेंक दिया और बच्चे को दुकान से बाहर निकाल दिया। बच्चा पास की दुकान में जाकर एक रुपए का सिक्का लेकर चुपचाप खड़ा रहा। ये लड़के, एक रुपए में तुम क्या चाहते हो? मुझे ईश्वर चाहिए, आपकी दुकान में है? बच्चे ने कहा, मुझे ईश्वर चाहिए, आपकी दुकान में है? दूसरे दुकानदार ने भी उसे वहां से भगा दिया, लेकिन उस अबोध बालक ने हार नहीं मानी। एक दुकान से दूसरी दुकान, दूसरी से तीसरी, ऐसा करते करते कुल चालीस दुकानों के चक्कर काटने के बाद एक बुजुर्ग दुकानदार के पास पहुंचा। उस बुजुर्ग दुकानदार ने पूछा, पूछा, तुम ईश्वर को क्यों खरीदना चाहते हो, क्या करोगे ईश्वर लेकर? पहली बार एक दुकानदार के मुंह से यह क्वेश्चन सुनकर बच्चे के चेहरे पर आशा की किरणें लहराई। लगता है इसी दुकान पर ही ईश्वर मिलेंगे, बच्चे ने बड़े उत्साह से उत्तर दिया। इस दुनिया में मेरी माँ के अलावा मेरा और कोई नहीं है। मेरी माँ दिन भर काम करके मेरे लिए खाना लाती है। मेरी माँ अब हॉस्पिटल में है। अगर मेरी माँ मर गई तो मुझे खाना कौन खिलाएगा? डॉक्टर ने कहा कि अब सिर्फ ईश्वर ही तुम्हारी माँ को बचा सकते हैं। क्या आपकी दुकान में ईश्वर मिलेंगे? तो दुकानदार ने कहा, हाँ मिलेंगे। कितने पैसे हैं तुम्हारे पास? तो बच्चे ने कहा, राम ने कहा, सिर्फ एक रुपया। तो दुकानदार ने कहा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक रुपये में ही ईश्वर मिल सकते हैं। दुकानदार बच्चे के हाथ से एक रुपया लेकर उसे कहते हैं कि उसने पाया कि एक रुपये में एक गिलास पानी के अलावा बेचने के लिए और कुछ भी नहीं है, इसलिए उस बच्चे को फिल्टर से एक गिलास पानी भरकर दिया और कहा, यह पानी पिलाने से ही तुम्हारी माँ ठीक हो जाएगी। दुकानदार ने बच्चे के हाथ से एक रुपया ले लिया और उसने एक रुपये में एक गिलास पानी दे दिया और उसे कहा कि इस पानी को ले जाकर अपनी माँ को पिला दो, तुम्हारी माँ ठीक हो जाएगी। अगले दिन कुछ मेडिकल स्पेशलिस्ट उस हॉस्पिटल में आए। बच्चे की माँ का ऑपरेशन हुआ और वह बहुत ही जल्दी स्वस्थ हो गई। डिस्चार्ज के का, कागज़ पर, डिस्चार्ज के पेपर्स पर हॉस्पिटल का बिल देखकर उस लेडी के, उस औरत के होश उड़ गए। डॉक्टर ने उन्हें आश्वासन आश्वासन देकर कहा, टेंशन की कोई बात नहीं है, एक बुजुर्ग सज्जन आए थे, वो आपका सारा बिल चुका गए हैं और साथ में एक ये लेटर भी दे गए हैं। जब उस लेडी ने वो लेटर खोलकर पढ़ी तो उसमें लिखा था, मुझे धन्यवाद देने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपको तो ईश्वर ने ही बचाया है, मैं तो सिर्फ एक माध्यम हूँ। यदि आप धन्यवाद ही देना चाहते हैं तो अपने उस अबोध बच्चे को दीजिए जो सिर्फ एक रुपये को लेकर ना समझो की तरह इस परमपिता परमात्मा को ढूंढने निकल पड़ा। उसके मन में यह दृढ़ विश्वास था कि एकमात्र ईश्वर ही आपको बचा सकते हैं। विश्वास इसी को कहते हैं। ईश्वर को ढूंढने के लिए करोड़ों रुपए दान करने की जरूरत नहीं होती। यदि मन में अटूट विश्वास हो तो वो एक रुपए में भी, ये ईश्वर एक रुपए में भी मिल सकता है। हाँ संगत जी, इसी तरह कहते हैं कि ये सतगुरु निरंकार ने सारे काम किए होते हैं, लेकिन ये किसी भी घट में बैठकर कोई भी किसी का भी काम करवा देता है। ये अपना नाम नहीं होने देता कि ये काम मैंने किया है। उसका काम करवाने के लिए, उस महात्मा का, उस इंसान का काम करवाने के लिए ये सतगुरु घट चुन लेता है कि ये इस घट से होगा, इस इंसान के माध्यम से होगा, इस शरीर के माध्यम से काम होना है। इसलिए हम हमेशा सतगुरु निरंकार पर अपना विश्वास, अटूट विश्वास बनाए रखें कि जो भी सतगुरु करेगा हमारे लिए बहुत अच्छा अच्छा ही करेगा। हम कभी भी डुलाए मान ना हो। आज संगत जी, जो सतगुरु निरंकार का सहारा ले लेता है, ये देर जरूर हो सकती है, लेकिन उस काम में अंधेर नहीं हो सकती, उसमें दुख नहीं हो सकता। अगर देर देरी हो रही है किसी काम को बनने में तो उसने उसमें भी सुख ही सुख होगा। ये हम सोचें, ये भगवान को अगर हम अच्छे सच्ची भावना से, सच्चे हृदय से बुलाते हैं तो ये दौड़ा चला आता है। इसको हम सच्चे हृदय से, सच्चे भावना से बुलाएं तो सही। ये सतगुरु निरंकार हमेशा हमारे अंग संग है, ये हमारी शहर अंग से, हमारे श्वास नली के भी नज़दीक है। इसलिए इसको हाका मार के लेना कि इसको तो आवाज़ लगाने की भी जरूरत नहीं है। घट घटवासी सबके दिलों की जानता है किसके मन में क्या चल रहा है। इस तरह हमें sampuran hardev vani में शब्द द्वारा भी समझाया गया है कि यह मन रख विश्वास प्रभु पर, नित आनंद उठाएगा, पक्का है विश्वास तेरा तो दुख भी सुख बन जाएगा। जिस तरह वो लेडी ठीक हो गई, वो बच्चे की माँ ठीक हो गई, क्योंकि उस बच्चे के अंदर विश्वास था कि मेरा प्रभु ही बचाएगा, तो उस बुजुर्ग इंसान के अंदर ये प्रभु का ही वास हुआ और वो बहन बच गई। आगे कहा है, लहरें खाएंगी हिचकोले, नैया डगमगाएगी, है अगर विश्वास का चप्पू नैया डूब ना पाएगी। विश्वासी जन का ही होता भव से पार उतारा है, विश्वासी जन को ही मिलता जग में सदा किनारा है। विश्वासी जन का ही इस संसार से पार उतारा होना है, इसी को ही ठिकाना मिलना है। दुनिया का इतबार करेगा, पग पग ठोकर खाएगा, ईश्वर पर विश्वास रखेगा, मंजिल अपनी पाएगा। हैं अगर दुनिया पर विश्वास रखेगा तो दुनिया तो डुलायमान है, यहाँ पर ठोकरें ही ठोकरें हैं, लेकिन अगर इस सतगुरु निरंकार पर विश्वास रखेगा तो अपनी मंजिल को पा लेगा, अपने लक्ष्य को हासिल कर लेगा।
आगे कहा है, भक्तों के विश्वास के दाता रखता आया लाज है, दीन दयालु ने भक्तों का सदा संवारा काज है। कभी तेरा विश्वास न टूटे, दुख आए या सुख आए, कहे हरदेव डोल न जाना, चाहे कुछ भी हो जाए। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने इस शब्द के द्वारा हमें समझाया है कि कभी भी हमारा विश्वास न टूटे, दुख आए या सुख आए, हमने डोलना नहीं है, हमने हमेशा एक रस रहना है, सच्चे पातशाह के ऊपर अपना अटूट विश्वास करना है। और ये भक्तों की लाज हमेशा से रखता आया है। ये दीन दयालु है, ये भक्तों के सारे कारज रास कर देता है। ऐसा हमें ये सतगुरु निरंकार मिला है। हम हमेशा इसके ही गुण गाएं, जितना भी हम इसका गुणगान करें उतना ही कम है। सब धरती कागद करूं, लेखनी बन सब राय, सात समुद्र की मसी करूं, गुरु गुण लिखा ना जाए। गुरु के गुण तो बेअंत हैं, गुरु के गुणों को हम विशाल, गुरु, गुरु के गुणों का हम गुणगान नहीं कर सकते, हमारी जुबान बहुत छोटी है, इसके गुण बहुत हैं। कहते हैं, ठहरे हुए विशाल प्रभु से जब जुड़ जाता नाता है, मिट जाती है भटकन सारी, मन स्थिर हो जाता है। जब इस विशाल प्रभु से, इस निरंकार से नाता जुड़ जाता है तो विश्वास भी आ जाता है और मन की भटकन भी समाप्त हो जाती है और मन स्थिर के साथ मिलकर स्थिर हो जाता है। ऐसे ही हम सतगुरु माता जी के चरणों से यही आशीर्वाद मांगते हैं, यही अरदास भी करते हैं, सच्चे पातशाह सब दा भला करो करतार, साडी मंग है ए दातार, बख्शो श्रद्धा भक्ति प्यार, करा मैं संतां दा सत्कार। सच्चे पातशाह बख्श लेना, सतगुरु माता जी बख्श लेना। अगर कोई दासी से गलती हो गई हो तो सच्चे पातशाह सारी संगत के चरणों में यही अरदास है, आप जी बख्शनहार हो, बख्श लेना। आगे के लिए सद्बुद्धि देना, सद्विचार देना। जी दासी सिमरन कराएगी, सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राज माता गुरु बचन अवतार की जय। प्यार से बोलो प्यारियों, Dhan nirankar ji.
गुड़िया किधर है?
पता नहीं।
स्पेस ही नहीं था इसमें, पता नहीं अब मेरी पूरी भी हुई है कि नहीं, इतनी मैंने मेहनत करी है।
अरे कैंसिल कर देते, चल जाता है।
हो गई है?